Hello dear parents, welcome back to my channel parenting and education. आज के वीडियो में हम बात करेंगे kendriya vidyalaya की जो एडमिशन्स है फॉर एकेडमिक ईयर 2025-26 के लिए जो फीस स्ट्रक्चर है फ्रॉम Class 1 टू ट्वेल्थ, वो फीस स्ट्रक्चर क्या है और फीस स्ट्रक्चर क्या होता है केवी में फॉर बॉयज़ और गर्ल्स। आज के वीडियो में हम स्टेप बाय स्टेप सारी फीस स्ट्रक्चर देखेंगे। उससे पहले मेरी एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप channel पर न्यू हो, channel subscribe करके बाजू वाली जो बेल आइकन है उस पर आप हिट कर दीजिए, इससे मेरे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाएंगे। और हाँ, हम kendriya vidyalaya admission पर सीरीज़ बना रहे हैं, तो आपसे कोई भी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन ना छूटे, इसलिए आप channel को प्लीज़ subscribe कर दीजिए। चलो तो आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जो kendriya vidyalaya है, ठीक है, kendriya vidyalaya में सबसे पहले गर्ल्स के लिए है, गर्ल्स के लिए किसी प्रकार की फ़ी नहीं होती है, ठीक है। गर्ल्स के लिए सारी, अ, स्टैंडर्ड से, सारे स्टैंडर्ड के लिए उनकी फ़ी फ्री होती है। और बॉयज़ के लिए, बॉयज़ के लिए अलग-अलग फ़ी क्राइटेरिया है, तो वो क्या क्राइटेरिया है तो वो हाँ आज हम देखेंगे। सबसे पहले अगर हम बात करेंगे एडमिशन फ़ी के लिए, ठीक है, तो एडमिशन फ़ीस सिर्फ उनको 25 रुपीज़ होती है। अगर हम बाकी कंपेरेटिव बाकी सीबीएसई स्कूल देखते हैं, बाकी सीबीएसई स्कूल में बहुत फ़ी होती है, लेकिन kendriya vidyalaya में एडमिशन फ़ीस सिर्फ 25 रुपी होती है, ठीक है। और जो Class 1 टू 1 एंड सेकेंड है, ठीक है, Class 1 टू सेकेंड के लिए, अ, कोई एडमिशन फ़ी नहीं होती है, ठीक है। क्लास थर्ड से लेके फिर वो एडमिशन फ़ीस लेते हैं, ठीक है। जो मंथली जो एडमिशन है वो क्लास थ्री से स्टार्ट होती है। इसके बाद जो, अ, क्लास 3 में, ठीक है, क्लास 3 में जो है तो उनके लिए कंप्यूटर जो है kendriya vidyalaya में तीन फीस कैटेगरी, तीन इस पे हुए, एडमिशन फ़ी होता है, कंप्यूटर फंड उनसे फ़ी लेते हैं, और तीसरा है जो, अ, विद्यालय विधि, ठीक है, विद्यालय विकास निधि जो होता है वीवीएन, ठीक है, वीवीएन ऐसे उनका फीस स्ट्रक्चर है। तो वीवीएन में वो जो, अ, उनका करिकुलर एक्टिविटीज़ है, जो डेवलपमेंट के लिए जो चार्जेस लेते हैं, तो वो मंथली जो है वो मंथली 500 फ़ी भरनी भरती, भरनी पड़ती है, ठीक है। और जो कंप्यूटर क्लासेस है, तो कंप्यूटर क्लासेस की जो है, जो कंप्यूटर क्लास मंथली है, मंथली उनका 150 रुपीज़ भरना पड़ता है कंप्यूटर फ़ी, और मंथली 500 फ़ी भरनी पड़ती है, अ, क्लास थर्ड से लेके, ठीक है। तो ये है क्लास। लेकिन जो फर्स्ट और सेकंड है इनके लिए किसी प्रकार की फ़ी नहीं होती है। ये तो हो गया क्लास 3 के लिए, ठीक है। क्लास 3 के बाद अभी जो क्लास, अ, एक, अ, नाइन्थ और टेंथ है, ठीक है, बॉयज़ के लिए, तो बॉयज़ के लिए जो फ़ी है वो मंथली फ़ी 200 रुपीज़ एक्स्ट्रा है, ठीक है। और जो क्लास एलेवेंथ और ट्वेल्थ है कॉमर्स ह्यूमैनिटीज़ बॉडी के लिए, बॉयज़ के लिए वो 300 रुपये है, ठीक है। और साइंस के लिए 400 है। तो ये जो फीस स्ट्रक्चर है, ठीक है, वो फीस स्ट्रक्चर।
क्लासेस वाइज डिफरेंट होता है, मीन्स फर्स्ट सेकंड के लिए कोई प्रकार की एडमिशन फ़ी, कंप्यूटर फ़ी नहीं होती है, ठीक है। क्लास थर्ड से लेके सिर्फ एडमिशन फ़ी बढ़ाते हैं, कंप्यूटर फ़ी होती है और वीवीएन फ़ी होती है, ठीक है। तो इस प्रकार ये फ़ीस स्ट्रक्चर कैलकुलेट किया गया है, जिसे आप देख सकते हैं। और ये फ़ी भी जो है वो फ़ी क्वार्टरली भरनी पड़ती है, ठीक है। क्वार्टरली मीन्स उनके चार क्वार्टर्स होते हैं एक साल में, ठीक है। तो पहले है इनका अप्रैल टू जून, ठीक है, अप्रैल टू जून, सेकंड है जून टू सितंबर, थर्ड है अक्टूबर दिसंबर और नेक्स्ट है जनवरी मार्च। तो आप ये जो फ़ी है, ठीक है, तो वो ये मंथली होती है फाइव हंड्रेड, तो आप क्वार्टरली फिफ्टीन हंड्रेड भी भर सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार आप आपको ये फ़ीस देनी होती है, ठीक है। तो ये क्वार्टरली फ़ी एक ही बार लगती है, ठीक है। जो जो भी विवियन जो फ़ी है, ठीक है, वो आप एक ही बार एक ही बार आपको देनी पड़ती है तीन महीने की, इसके बाद किसी प्रकार की फ़ी नहीं लगती है। तो आज के वीडियो में मैंने क्लियर किया है कि kendriya vidyalaya में क्या फ़ीस स्ट्रक्चर होता है। उम्मीद करती हूँ कि आपका ये जो फ़ी है स्ट्रक्चर वो क्लियर हुआ होंगे। और अगर अगर, अगर हम बा, बाकी स्कूल से कंपेयर करें तो केवी की फ़ी बहुत कम है, ना के बराबर है। गर्ल्स के लिए तो फ्री है। तो ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है कि आप अपने बच्चों को केंद्रीय में पढ़ाएँ, ठीक है। आज के वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं नए अपडेट के साथ। Bye, take care.